अगर आपको भी इस टाइप का वीडियो एडिट करना सीखना है तो यहाँ पे आपको टाइमर दिख रहा होगा। सिर्फ इतने से टाइमिंग में मैं आपको जो है एडिट करना प्रॉपर सिखा दूंगा। अगर आपने ये वीडियो एंड तक देख लिया तो एडिटिंग करने के लिए आपको बाकी कोई और वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। एंड जैसे मैं आपको एडिटिंग सिखा दूंगा उसके बाद कुछ ऐसे ट्रिक्स एंड टिप्स भी आपके साथ शेयर करूंगा जिसकी वजह से आपको जो है मतलब कि ऐसे वीडियो शूट करने के लिए आसानी होगी एंड साथ ही आप इजीली ग्रो कर जाओगे। सो वीडियो के एंड तक जरूर देखना। एंड जैसे आप स्क्रीन पर देख सकते हो हमारे वन थाउजेंड सब्सक्राइबर जो है कंप्लीट होने के लिए लास्ट के दो से तीन सब्सक्राइबर्स बचे हैं। एंड मेरे वीडियो पे व्यूज भी यार बीस तीस ही आते हैं। एंड अगर आप उनमें से हो एंड अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ यार प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि ग्रो करने में थोड़ी सी हेल्प मिल सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स आ चुके यहाँ पे मेरे मोबाइल स्क्रीन पे एंड यहाँ पे सबसे पहले एक एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड करना पड़ेगा जिसका नेम मैंने वीडियो के बीच में या फिर एंड में कहीं पे बता दिया है। सो एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको प्लस के निशान पे क्लिक करना है, उसके बाद न्यू प्रोजेक्ट पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करोगे तो आपके सामने जो है वीडियोस आ जाएंगे जो आपके मोबाइल फ़ोन में है। तो यहाँ पे मैं बस आपको सिखाने के लिए दो तीन वीडियो सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। एंड इनमें मैं आपको सिखाऊंगा आप जो है वीडियो को बीच में स्लो कैसे कर सकते हैं, फास्ट कैसे कर सकते हैं, टेक्स्ट कैसे ऐड कर सकते हैं, सॉन्ग कैसे ऐड कर सकते हैं और साथ ही जब वीडियो चेंज होता है तो बीच में जो इफेक्ट आता है वो कैसे ऐड करना है, सब कुछ बता दूंगा। एंड साथ ही जो सबसे अच्छा इफेक्ट है जो कि बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है वो भी आपको बताऊंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं सॉन्ग के बारे में। जैसे आप जो है अपने वीडियो वीडियो मतलब कि जो वीडियो वीडियो आपने शूट किए हैं आपको एडिट में लेने हैं उनको सिलेक्ट कर लोगे तो सबसे पहले आपको जो है सॉन्ग सिलेक्ट करना है, ठीक है। यहाँ पे जो सबसे पहले सॉन्ग का जो ऑप्शन है वो आपको दिख रहा होगा। जो भी आपको सॉन्ग चाहिए वो आपको पहले सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे म्यूजिक पे क्लिक करने के बाद आपके फ़ोन में जो भी सॉन्ग्स है वो आपके सामने आ जाएंगे, उनमें से आप जो चाहे वो सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे पहले सॉन्ग सिलेक्ट करना है। मैं सॉन्ग जो है सिलेक्ट नहीं करता क्योंकि कॉपीराइट का इशू हो सकता है। तो आपको सबसे पहले सॉन्ग सिलेक्ट करना है, उसके बाद उसको जो है ट्रिम करिए, ठीक है। यहाँ पे ट्रिम का ऑप्शन मिलेगा, उस सॉन्ग को जो है ट्रिम करिए, जितना आपको सॉन्ग चाहिए उसे सिलेक्ट कर लीजिए। जैसे सॉन्ग सिलेक्ट करोगे उसके बाद नेक्स्ट, फिर आपको जो है नीचे के वीडियोज़ उसके हिसाब से एडजस्ट करने हैं, इसलिए पहले जो है सॉन्ग सिलेक्ट करिए। सॉन्ग सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे जो है आपको नीचे वीडियोस आ जाएंगे। तो इनमें आपको जो है एक फिल्टर ऐड करना होगा जो कि बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है। तो यहाँ पे सबसे पहले फिल्टर पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद पी टू नेम से एक फिल्टर है, ठीक है, वही सबसे ज़्यादा अट्रैक्टिव रहता है। यहाँ पे देखो पी टू नेम से ये जो जो ये ऑरेंज में हो गया एंड ये सबसे ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है। एंड यहाँ पे पी फाइव भी है लेकिन ये बहुत ज़्यादा ब्लैक रहता है, इसलिए आप पी टू ही यूज़ करिए। एंड यहाँ पे इसको आप कम ज़्यादा कर सकते हैं लेकिन आप हंड्रेड पे ही इसको रखना रखना ये बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लगेगा। यहाँ पे पी टू फिल्टर आपको ऐड कर लेना है। एंड अभी आप देख सकते हैं ये जो है ऑरेंज में हो गया एंड ये बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है। नेक्स्ट यहाँ पे टेक्स्ट में ऐड करना आपको बताता हूँ, ठीक है। यहाँ पे आपको अलग अलग टाइप के टेक्स्ट दिखने को मिल जाएंगे, लेकिन मैं आपको बस समझाने के लिए यहाँ पे टेक्स्ट ऐड करके दिखाता हूँ। यहाँ पे आपको आर ई सी रखना है, ठीक है, रिकॉर्ड।
जो कि बहुत ज़्यादा होता है। यहाँ पे आपको कॉर्नर में इसको लगा देना है, ठीक है। इसके आगे आप डॉट वगैरह जो चाहे वो ऐड कर सकते हैं, मैं बस आपको सिखा रहा हूँ, ठीक है। आप अपने हिसाब से बाद में ऐड कर लेना। तो इसको आपको पूरे वीडियो में जितना आपका वीडियो है उसको यहाँ पे इतना लगा देना है, ठीक है। एंड ये पूरे वीडियो में रहेगा एंड ये अच्छा लगेगा, ओके। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे वीडियो को आप बीच में स्लो कैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको स्पीड का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद अगर आप इसे नीचे ले जाते हो, ठीक है, तो वीडियो जो है अपने आप स्लो हो जाएगा। एंड अगर आप इसे ऊपर ले जाते हो, ठीक है, तो जैसे ही स्लो होगा उसके बाद अपने आप ये फास्ट मोशन में चला जाएगा, ठीक है। जैसे अभी आप देख सकते हैं ये जो है स्लो हो गया एंड फिर अभी फास्ट हो गया। तो ऐसे अगर आपको स्लो करना है तो आप नीचे लेकर आइए, अगर आपको बीच में ही फास्ट करना है तो इसको आप ऊपर ले जा सकते हैं, ठीक है। तो आपके हिसाब से आप वॉकिंग कर रहे हो तो स्लो मोशन करना है, बाइक से जा रहे हो तो फास्ट मोशन करना है, वो आपके हिसाब से आप तय कर सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं बीच में जो यहाँ पे मतलब कि जो जब वीडियो चेंज होगा तो यहाँ पे जो अलग अलग ऑप्शन होते हैं वो आपको क्या मिले, कहाँ मिलेंगे। तो यहाँ पे प्लस वाले आइकॉन पे क्लिक करिए। इसके बाद यहाँ पे आपको अलग अलग टाइप के ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। देखो ये हो रहा है, जूम इन हो रहा है, जूम आउट हो रहा है, या फिर रोटेशन करके, तो ये ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे अलग अलग। लेकिन मैं आपको यहाँ पे रिकमेंड करूँगा कि zoom out, zoom in and rotate, ये चार ऑप्शन ही आप आ, मतलब कि ज़्यादातर यूज़ करिए। एंड नीचे का जो टाइम जोन है वो जो है एक सेकंड से कम रखिए, ठीक है। एंड ये बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लगा, ठीक है। यहाँ पे जूम आउट का आप देख सकते हैं, जूम इन का एंड रोटेट का, यही चार जो है ज़्यादातर यूज़ किए जाते हैं एंड बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लगते हैं। तो ये चार आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। एंड यहाँ पे मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ, ठीक है। अभी हमने रोटेट का सिलेक्ट किया है तो ये देखो रोटेट होने के बाद ये कैसा लग रहा है। यहाँ पे आपको एफएक्स का भी ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। एंड जैसे वीडियो ऊपर से ऐसे गिरता है, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैं इसको आप कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। एंड यहाँ पे आप देखिए कैसे मतलब कि अलग अलग टाइप के ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। इनको भी आप यूज़ कर सकते हैं अपने वीडियो को और ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाने के लिए। जब आपका वीडियो चेंज होगा तो उसके हिसाब से उसको यहाँ पे लगा सकते हैं। एंड मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ यहाँ पे जो हमने एफएक्स लगाया है वो आपको कैसा लगा, ठीक है। अभी देखो, ये देखो एफएक्स यहाँ पे लग गया। तो आप जब वीडियो चेंज होगा तो यहाँ पे एफएक्स भी लगा सकते हैं, या फिर प्लस के निशान पे जाके यहाँ पे आप जो है चार ऑप्शन जो मैंने आपको बताए हैं उनको आप लगा सकते हैं। तो ये थी पांच ट्रिक्स जो कि एडिटिंग में यूज की जाती है। अगर इन पांच ट्रिक्स का यूज़ करके आप एडिट करोगे तो आपका वीडियो और ज़्यादा अट्रैक्टिव बन जाएगा एंड आपको वायरल होने में आसानी होगी।
तो फ्रेंड्स देखा आपने कितने आसानी से आप जो इस टाइप के वीडियोस को एडिट कर सकते हैं। एंड साथ ही अगर आपको इस टाइप के वीडियोस को कैसे शूट करना है वो जानना है तो इस पर मैंने अलग से वीडियो बनाया हुआ है, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। बहुत ही आसान तरीके से आप ऐसे वीडियोस को शूट कर सकते हैं। इसकी मैंने ट्रिक्स एंड टिप्स सब कुछ आपको बता दिया है। एंड साथ ही आपके वायरल होने के चांसेस भी बढ़ जाएंगे। तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो इस वीडियो को जरूर से जाके चेक कर लेना। एंड साथ ही instagram से रिलेटेड आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो आप कमेंट कर सकते हो या फिर आप डिस्क्रिप्शन चेक करिए, वहां पे आपको मेरे instagram की लिंक मिल जाएगी, उस पर क्लिक करके आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई दे दूंगा। सो मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye and thank you so much for watching this video.